नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक बार फिर से इसरो के वी एस एस सी, जी हाँ तो इसरो के Vikram Sarabhai space research centre का क्वेश्चन पेपर। और आज के इस क्वेश्चन पेपर में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ टेक्नीशियन बी का प्लम्बर का क्वेश्चन पेपर। जी हाँ तो टेक्नीशियन बी का प्लम्बर का क्वेश्चन पेपर जो कि दो छः दो हज़ार उन्नीस को एग्जाम हुआ था और यह तिरुवनंतपुरम में हुआ था और इसमें टोटल 80 क्वेश्चन थे और एक सही के लिए आपको 4 नंबर मिलने वाले थे और एक गलत के लिए आपको एक नंबर काट लिए जाने वाले थे। तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बगल वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। जी हाँ, तो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहूँगा कि इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए, जी हाँ, तो इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक के ऊपर टिप करके बिल्कुल फ्री में पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, तो क्वेश्चन और क्वेश्चन का आंसर की दोनों ही हमने अपलोड कर रखा है, आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको लगे कि इस वीडियो को लाइक करना चाहिए तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। जी हाँ, तो ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। तो चलिए दोस्तों समय को ना गवाते हुए हम शुरू करेंगे पहले क्वेश्चन से। तो चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। तो पहले क्वेश्चन में हमारा जो प्रश्न पूछा गया था वो बहुत ही आसान सा प्रश्न था। यहाँ पे पूछा गया है त्रिज्या आर, जी हाँ, तो त्रिज्या आर के वृत्त का परिमाप कितना होगा। जी हाँ, तो त्रिज्या आर के वृत्त का परिमाप जो है कितना होगा। तो यहाँ पे सीधा सीधा फॉर्मूला पूछा गया है। तो वृत्त की परिमाप कितना होता है दोस्तों, तो वृत्त का परिमाप जो होता है टू पाई आर. जी हाँ, तो टू पाई आर जो होता है वृत्त का परिमाप का फॉर्मूला होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जी हाँ, तुम्हारे अगले क्वेश्चन में पूछा गया था नलसाजी, जी हाँ, तो नलसाजी कार्यों के लिए प्रयुक्त पाइप में निम्नलिखित में से फिल इन द ब्लैंक को छोड़कर सभी विवरण चिन्हित होगी। जी हाँ, तो कौन सी छोड़कर सभी बृहद चिन्ह जो है वो चिन्हित होगी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों पाइप की लंबाई। जी हाँ, तो पाइप की लंबाई को छोड़कर सभी चिन्हित होंगी। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, पूछा गया था जल का, जी हाँ, तो जल का एक किलोलीटर का के समान कौन सा है? जी तो एक किलो लीटर के समान कौन सा है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों एक हजार लीटर। जी हाँ, तो एक हजार लीटर जो है एक किलो लीटर के बराबर होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ, तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था पखाने पेशाब खाने से निकलना। जी हाँ, तो पखाने पेशाब खाना निकला जल किसके द्वारा जाता है? जी हाँ, तो किसके द्वारा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों मृदा पाइप के द्वारा जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ, तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था सी आई पाइपों में, जी हाँ, तो सी आई पाइपों में संरक्षण, जी हाँ, तो संरक्षण किसके विलोपन से रोका जाता है? जी हाँ, तो किसके विलोपन से लेपन से रोका जा सकता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों बिटुमेनी पेंट से जो है ये संरक्षण को रोका, संक्षारण को रोका जा सकता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था जल में कोलाइड, जी हाँ, तो जल में कोलाइड सामग्रियों को निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जी हाँ, तो, तो इसको कहते हैं निस्यंदन। जी हाँ, तो निस्यंदन कहा जाता है। आंसर ए सही सही है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ, तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था plumber के question paper में, जो कि है जल आपूर्ति के लिए, जी हाँ, तो जल आपूर्ति के लिए पाइपों का परीक्षण किसके लिए किया जाता है? जी हाँ, तो किसके लिए जो है किया जाता है? तो इसका सही आंसर है उपयुक्त सभी, यानी कि विस्तार के लिए, संरक्षण संक्षारण के लिए और दाब के लिए, सभी के लिए जो है पाइप का परीक्षण किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपूर्तित जल, जी हाँ, तो आपूर्तित जल से विलयित कार्बन डाइऑक्साइड को निकालने के लिए प्रयुक्त प्रक्रिया क्या है? जी हाँ, तो, तो प्रयुक्त प्रक्रिया क्या है? तो वातन। जी हाँ, तो वातन जो है ये प्रयुक्त प्रक्रिया है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था एलम, जी हाँ, तो एलम किसको बढ़ाता है? जी हाँ, तो एलम जो है वो किसको बढ़ाता है? तो जल में अम्लता को एलम बढ़ाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था किसके विलेपन के द्वारा जंग को रोका जा सकता है? जी हाँ, तो किसके विलेपन के द्वारा जंग को रोका जा सकता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों लाल सीसा। जी हाँ, तो लाल सीसा के विलेपन से जंग को रोका जा सकता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था पेंट में, जी हाँ, तो पेंट में तारपीन तेल किसके रूप में प्रयुक्त किया जाता है? जी हाँ, तो किसके रूप में प्रयुक्त किया जाता है? तो विरलकारी के रूप में जो है प्रयुक्त किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ, तो कहा जा रहा था एक सड़क, जी हाँ, तो एक सड़क मलनल, जी हाँ, तो सड़क, एक सड़क मलनल जिसमें घर से अबाधित मलनल को जोड़ा जा जोड़ा गया है तो वह क्या कहलाता है? जी हाँ, तो वह क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों पार्श्विक, जी हाँ तो पार्श्विक नलमल मलनल कहलाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जी हाँ तो अगला क्वेश्चन पूछा गया था, दो अंकीय संख्या एवं उनके अंकों को पलटने से प्राप्त संख्या का योग निन्यानवे है। जी हाँ तो निन्यानवे है। निरपेक्ष आंसर सत्ताईस है, तो संख्या कितनी हो सकती है? जी तो, तो संख्या जो है वो कितनी हो सकती है? तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो हो जा हो जाएगा आपको डी, यानी कि थर्टी सिक्स आंसर हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था जल प्रणाल, जी हाँ तो जल जल प्रणाल में साधारणतः प्रयुक्त पदार्थ कौन है? जी हाँ तो कौन सा है? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों आंसर बी, ढलवा लोहा प्रयुक्त होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था घर में बदबू आने से रोकता है। जी हाँ तो कौन रोकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों टैप। जी हाँ तो ट्रैप, ट्रैप जो है घर में बदबू आने से रोकता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था स्कूल थिएटरों एवं फैक्ट्रियों में किस प्रकार के पेशाब खानों का प्रयोग किया जाता है? जी हाँ तो किस प्रकार के पेशाब खानों का प्रयोग किया जाता है? तो स्लैब, जी हाँ तो स्लैब प्रकार के पेशाब खाने का प्रयोग किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था प्लम्बर के क्वेश्चन पेपर में सिंक बेसिन, जी हाँ तो सिंक बेसिन से निर्मित कौन है? जी हाँ तो सिंक बेसिन से कौन निर्मित है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों इनमें से कोई नहीं। जी हाँ तो सिंक बेसिन से इनमें से कोई भी निर्मित नहीं है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था एक स्तर से दूसरे स्तर में, जी हाँ तो एक स्तर से दूसरे में द्रव के अंतरण के लिए पंप के लिए आवश्यक क्या है? पॉपिंग शीर्ष, जी हाँ तो पॉपिंग शीर्ष के साथ। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों आंसर बी, यानी दाब जरूरी है। जी हाँ तो दाब जरूरी है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था छः मीटर से चालीस मीटर तक की गहराई से पानी निकालने के लिए किस पंप का उपयोग किया जाता है? जी हाँ तो, तो किस पंप का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों जेट पंप का प्रयोग किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था, जी हाँ तो हमारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था प्लम्बर के क्वेश्चन पेपर में कनेक्टर पंप का नाम कनेक्टर पंप के नाम से जाना जाता है। जी हाँ तो कौन जो है कनेक्टर पंप के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों पूर्ण पूर्ण रूप से निगमनीय पंप। जी हाँ तो पूर्ण रूप से निगमनीय पंप जो है वो कनेक्टर पंप के रूप से जाना जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था एक पिंड के प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाला बल क्या कहलाता है? जी हाँ तो एक पिंड के प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाला बल को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर है प्रेशर, यानी कि दाब कहा जाता है। आंसर सी सही है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था एक पदार्थ के घनत्व को, जी हाँ तो एक पदार्थ के घनत्व को किसके द्वारा परिभाषित किया जाता है? जी हाँ तो किसके द्वारा परिभाषित किया जाता है? तो द्रव्यमान बटा आयतन यानी मास बाई वॉल्यूम के द्वारा इसे परिभाषित किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था वो पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सी एक अस्थायी रूप से जोड़ने की प्रक्रिया है? जी हाँ तो कौन सी जो है एक अस्थायी रूप से जोड़ने की प्रक्रिया है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों वेल्डन। जी हाँ तो वेल्डन जो है इसको वेल्डिंग भी कहते हैं दोस्तों, वो अस्थायी रूप से जोड़ने की प्रक्रिया है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था निर्माण कार्यों के लिए, जी हाँ तो निर्माण कार्यों के लिए मुख्य रूप से प्रयुक्त रेत का प्रकार कौन सा है? जी हाँ तो कौन सा रेत का प्रकार प्रयुक्त होता है? तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों नदी का रेत। जी हाँ तो नदी का रेत प्रयुक्त होता है हमारे घरों को निर्माण करने के लिए। अगला क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा डिफेक्टिव क्वेश्चन है क्योंकि इसमें मिस प्रिंट हो गया था दोस्तों, इसलिए इसका आंसर सही नहीं मिल रहा था। तो फिर भी हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा गया था कुछ कोड दिए गए हैं और इसका मैट्रिक्स का सारणिक पूछा जा रहा है। जी हाँ तो मैट्रिक्स का सारणिक यानी कि डिटर्मिनेट पूछा जा रहा था। तो इसका डिटर्मिनेट जो है वो 18 आना चाहिए। जी हाँ तो 18 आना चाहिए, लेकिन मिस प्रिंट हो गया है कि यहाँ पे 28 दिया गया है। जी हाँ तो 28 दिया गया है। तो इसको सी के बेसिस पे अगर सी को 18 कर दिया जाए तो इसका आंसर सी आ जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जी हाँ तुम्हारा अगले क्वेश्चन पूछा गया था प्लम्बर के क्वेश्चन पेपर में, पाइप में थ्रेड बनाने के लिए प्रयुक्त औजार कौन सा है? जी हाँ तो प्रयुक्त औजार कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों आंसर डी पाइप डाई। जी हाँ तो पाइप डाई यानी कि थ्रेड कहने का मतलब है गुना बनाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो डाई यानी पाइप डाई का प्रयोग किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था, जी हाँ तो अगला क्वेश्चन पूछा गया था घर के अंदर या बाहर, जी हाँ तो घर के अंदर या बाहर आने वाली गंदी बदबुओं से बचने के लिए प्रयुक्त युक्ति को क्या कहते हैं? जी तो प्रयुक्त युक्ति को क्या कहते हैं? तो ट्रैप कहते हैं। जी तो ट्रैप कहते हैं। ये क्वेश्चन जो है इसी क्वेश्चन पेपर में दो बार आ चुका है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की, की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था वो पूछा गया था नीचे सूचीबद्ध औजारों में से एच एस एच, जी हाँ तो एच एस एच पेच को दृढ़कृत करने के लिए उत्तम औजार कौन सा है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों अनल की। जी हाँ तो एनल की जो है इसे दृढ़कृत करने का उत्तम औजार है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था एम ट्वेल्व, जी हाँ तो एम ट्वेल्व बोल्ट में क्या है? जी हाँ तो एम ट्वेल्व में बोल्ट में क्या है? तो इसका सही आंसर होगा I S O metric thread. जी हाँ तो I S O metric thread जो है एम ट्वेंटी बोल्ट में होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जब बोल्ट को 35 मिलीमीटर की लंबाई से निविष्ट किया जाता है तो एकल प्रारंभ थ्रेड से युक्त M M twelve into one seven, one point seventy five, जी हाँ तो वन पॉइंट सेवन फाइव का एक बोल्ट के लिए कितने थ्रेड का इस्तेमाल किया जाएगा? जी हाँ तो कितने थ्रेड का इस्तेमाल किया जाएगा? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों ट्वेंटी थ्रेड का इस्तेमाल किया जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक द्विप्रारंभन, जी हाँ तो एक द्विप्रारंभन थ्रेड के लिए क्या होता है? जी हाँ तो क्या होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर ए, यानी कि लीड पिच से दुगना होता है। जी हाँ तो लीड जो है पिच से दुगना होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, ए एवं बी बोल्ट दोनों एम ट्वेंटी इंटू वन है, bolt A ten point nine grade का है तथा bolt B twelve, twelve point nine grade का है। निम्नलिखित में से कौन, कौन सी युक्ति सही है? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा आंसर डी इसका सही है, उपयुक्त में से कोई भी नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जी हाँ तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था आईएसओ मैट्रिक, जी हाँ तो आईएसओ मैट्रिक थ्रेड में कितना का कोण है? जी हाँ तो कितना का कोण बनता है या फिर कितना का कोण होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर बी, यानी कि सिक्सटी डिग्री का कोण होता है या फिर है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, एक रिवेट को, जी दोस्तों एक रिवेट को उसके किसके व्यास से निर्दिष्ट किया जाता है? जी दोस्तों किसके व्यास से निर्दिष्ट किया जाता है? तो शैंक के व्यास से निर्दिष्ट किया जाता है। आंसर सी इसका सही आंसर है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, एक बाह्य थ्रेड के पिच व्यास का मापन किसका उपयोग कर किया जा सकता है? जी हाँ तो किसका उपयोग करके किया जा सकता है? तो इसका भी आंसर सी है, यानी कि स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर के जरिए मापन किया जा सकता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक थ्रेड सॉरी एक बोल्ट थ्रेड को M twenty into one minus five G six G के रूप में निर्दिष्ट किया जाता है। यहाँ पर जी हाँ तो यहाँ पर क्या सही है? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों थर्टी सिक्स का ए आंसर सही है। फाइव जी यानी कि फाइव जी पिच व्यास के लिए सहायता श्रेणी तथा सिक्स जी व्यास के लिए सहायता श्रेणी को दर्शाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था PLUMBER के QUESTION PAPER में, एक थ्रेड, एक थ्रेड किए गए समुच्चय में किस, जी हाँ तो किस पर बाहरी व भीतरी थ्रेड के बीच संपर्क होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर बी, यानी फ्लैक्स के रूप में होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था भारत का मानक वोल्टता कितना है? जी हाँ तो भारत का जो है वो मानक वोल्टता कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर सी, 50 साइकिल प्रति सेकेंड पर 220 वोल्ट। जी हाँ तो 220 वोल्ट। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था धारा का मापन किसमें किया जाता है? जी हाँ तो धारा का मापन जो है वो किसमें किया जाता है? तो इसका सही आंसर दोस्तों धारा का मापन एम्पियर मीटर में किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था जी हाँ तो एक ताज़ा बहित मल जल, जी हाँ तो एक ताज़ा बहित मल जल किसमें बासी हो जाता है? जी हाँ तो कितने समय में जो है वो बासी हो जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर सी, यानी कि छः से आठ घंटे में बासी हो जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा जा गया था घर के रसोई घर, सिंक, स्नान व वर्षा के मलिन जल तथा भूपृष्ठ जल को प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त ट्रैप क्या है? जी तो प्रयुक्त ट्रैप जो है वो क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर ए, अवनलिका। जी हाँ तो अवनलिका है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पेपर की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है, सॉरी दोस्तों क्वेश्चन नंबर की ओर, तो क्वेश्चन नंबर 42 में पूछा गया था, जी हाँ तो 42 में पूछा गया था जल आपूर्ति पाइपलाइनों में वायु मोचन बल्ब किसमें लगाया जाता है? जी तो वायु मोचन बल्ब जो है वो किसमें लगाया जाता है? तो आंसर सी, सीवर में लगाया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था ईंट को, जी हाँ तो ईंट को किस पर बिछाया जाता है? जी हाँ तो ईंट को किस पर बिछाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों फ्रोग के ऊपर रखा। जी हाँ तो फ्रोग के ऊपर रखकर बिछाया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा सॉरी दोस्तों, तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था आरसीसी के लिए कंक्रीट का निम्नतम ग्रेड क्या होना चाहिए? जी तो निम्नतम ग्रेड जो है वो क्या होना चाहिए? तो आंसर सी, यानी कि एम ट्वेंटी होना चाहिए। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था एक बैग में, जी तो एक बैग में उपलब्ध सीमेंट की मात्रा कितनी होती है? जी तो कितनी होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों पचास के जी जो है एक बैग में सीमेंट की उपयुक्त मात्रा होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जो तुम्हारे अगले क्वेश्चन पेपर में पूछा, अगले क्वेश्चन नंबर में पूछा गया था संचयी जल, जी हाँ तो संचयी जल तपक का विनिर्देशन साधारणतः किसमें दिया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर ए, यानी कि लीटर में दिया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, शुद्ध पेयजल की बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड कितनी होनी चाहिए? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों शून्य। जी हाँ तो शून्य जो है होनी चाहिए। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है <clears throat> वो पूछा गया था, यदि एक आदर्श घड़ी में घंटे एवं मिनट की सुई के बीच का कोण जो है 40 डिग्री है तो आदर्शतः समय क्या होगा? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों आंसर ए, यानी कि छः चालीस, छः घंटे चालीस मिनट हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जो तुम्हारा अगले क्वेश्चन में पूछा गया था स्थिर शीर्षक। जी हाँ तो स्थिर शीर्ष का मतलब क्या होता है? जी हाँ तो स्थिर शीर्ष का मतलब क्या होता है? तो आंसर डी जो है सही है। पाइपलाइन में एक बिंदु तथा स्थैतिक जल स्तर के बीच उन्नयन कोण में अंतर होता है, यानी कि आंसर डी सही है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था बाजार में उपलब्ध, जी हाँ तो बाजार में उपलब्ध घरेलू विरंजक चूर्ण में सक्रिय क्लोरीन की मात्रा कितनी होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर डी, यानी कि 40% जो है वो होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था एक पाइपलाइन में दाब शीर्ष, जी हाँ तो दाब शीर्ष जो है वो 2.5 किग्रा प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर है, उपयुक्त दाब के समान स्थिर शीर्ष कितना होगा? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा दोस्तों सी आंसर हो जाएगा, यानी कि 25 मीटर हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था सॉकेट को हटाकर दृढ़ भांड, जी हाँ तो सॉकेट को हटाकर दृढ़ भांड पाइप की मानक लंबाई कितनी होती है? तो इसका सही आंसर जो है उसका आंसर है आंसर डी, यानी कि 90 सेंटीमीटर होती है, यानी कि 90 सेंटीमीटर होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था अनियमित रूप से बढ़ाने, बढ़ने वाले शहर के लिए कौन सी वितरण प्रणाली पर उपयुक्त है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों आंसर ए, अक्रिय खंड प्रणाली जो है उपयुक्त होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था स्वतः शोधक वेग प्राप्त करने के लिए, जी हाँ तो स्वतः शोधक वेग प्राप्त करने के लिए 50 मिमी व्यास वाले 50 मिमी व्यास के पाइप में किसकी ढलान होनी चाहिए? जी तो कितनी की ढलान जो है वो होनी चाहिए? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों आंसर डी, यानी कि वन रेशियो सिक्सटी का ढलान होना चाहिए। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो मैथ टाइप का क्वेश्चन है। कुछ समीकरण दिया गया है, उसमें एक्स और वाई का मान पूछा जा रहा है, तो इसका सही आंसर जो होगा वन और माइनस वन जो है इसका आंसर यानी कि ए हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था PLUMBER के QUESTION PAPER में, प्लम्बम। जी हाँ, तो प्लम्बम शब्द का अर्थ क्या होता है? तो प्लम्बम शब्द का अर्थ जो होता है वो लेड होता है। जी हाँ, तो लेड यानी कि सीसा होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था 18 मीटर क्यूब की दक्षता वाली एक जल टंकी की प्रवेशिक, जी हाँ, तो प्रवेशिका वाल्व को 0.3 मिलीलीटर प्रति सेकेंड के प्रवाह दर पर रखा गया है। टंकी को भरने के लिए अपेक्षित समय कितना होगा? जी हाँ, तो टंकी को भरने में अ-, अपेक्षित समय जो है वो कितना होगा? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा आंसर सी, यानी कि हंड्रेड हंड्रेड मिनट हो जाएगा। चलेंगे सॉरी दोस्तों थाउजेंड मिनट हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था PLUMBER के QUESTION PAPER में, जल में लेड की, जी हाँ, तो जल में लेड की उपस्थिति को पता किसके उपयोग से लगाया जा सकता है? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों आंसर बी, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल के द्वारा इसका पता लगाया जा सकता है। आंसर बी सही है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था शुद्धिकृत जल, जी हाँ, तो शुद्ध, शुद्धिकृत जल की एक इकाई किसके समान होती है? जी हाँ, तो कितने के समान होती है? चलें तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों आंसर सी, यानी कि 1000 लीटर के समान होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था एक वृत्तीय मेन होल के कार्यकारी कक्ष का निम्नतम व्यास कितना होना चाहिए? तो इसका सही आंसर जो है आंसर सी, यानी कि 1.2 मीटर होनी चाहिए। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था सीमेंट कंक्रीट के 1 मीटर क्यूब का द्रव्यमान कितना होता है? जी हाँ, तो कितना होता है? तो इसका सही आंसर जो है आंसर सी 2500 किलोग्राम होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है इसका सही, सो दोस्तों इसका अगला क्वेश्चन जो है पूछा गया था पाइप में जल तब उत्पन्न होता है। जी हाँ, तो पाइप में जल घन तब उत्पन्न होता है जब, तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों answer B volt tap, sorry valve tap का अचानक बंद कर दिया जाता, जाता है। जी हाँ, तो जब अचानक बंद कर दिया जाता है तब घन उत्पन्न होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था कृत्रिम स-, संवातन, जी हाँ, तो कृत्रिम संवातन की उचित प्रणाली क्या है? जी हाँ, तो उचित प्रणाली क्या है? तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों आंसर सी वातानुकूलित होगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था अस्थायी कठोरता किसके द्वारा मिटाई जा सकती है? तो इसका सही आंसर जो है आंसर डी, यानी कि क्वथन के द्वारा मिटाई जा सकती है, यानी कि बॉइलिंग के द्वारा मिटाई जा सकती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, यदि भी पाइप से प्रवाह का एक वेग है तथा ए अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है तो यह तो, तो किस सूत्र का उपयोग करके प्रवाह की दर क्यू का परिकलन किया जाता है? तो इसका सही आंसर है answer A, Q is equal to V V into A के द्वारा जो है उपयोग परिकलन का माप किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था बाहित मलजल, जी हाँ तो बाहित मलजल उपचार संयंत्र में मलजल के पृष्ठ पर बहने वाले चिकने व अन्य पदार्थ को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर जो है आंसर सी, यानी कि मलफेन कहा जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जी हाँ तो पूछा गया था PLUMBER के QUESTION PAPER में, डेढ़ सौ मिलीमीटर अपवाहिका पाइप के लिए दी गई अधिकतम प्रवणता कितनी होगी? तो इसका सही आंसर होगा आंसर सी, यानी कि वन रेशियो थर्टी, यानी कि एक अनुपात तीस हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था द्विघात समीकरण x square minus twelve x plus A equal to zero का मूल अन्य से तिगुना है, तो ए का मान जो है वो कितना हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आंसर डी सत्ताईस हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था यदि ए प्रवाह का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल है तथा बी जलीय परिमाप है तो द्रव चलित माध्य गहराई कितनी होगी? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों आंसर ए, यानी कि R equal to A by P हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था जल में तैरती अशुद्धियों के लिए अशुद्धियों के लिए घनत्व कितना होता है? जी हाँ, तो घनत्व कितना होता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों जल से कम होता है, तभी वो जल के ऊपर तैरती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था, जी हाँ, तो अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जी हाँ, तो जल में विले विलयित अशुद्ध क्या होता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों आंसर ए, यानी कि एम जी, यानी कि मैग्नीशियम। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था जल में अस्थायी कठोरता किसके कारण होती है? तो इसका अस्थायी कठोरता किसके कारण होती है? तो इसका सही आंसर होगा आंसर ए, कैल्शियम कार्बोनेट के कारण अस्थायी कठोरता होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था प्रति वर्ष, जी तो प्रति वर्ष 4.5 परसेंट के साधारण ब्याज पर, जी तो साधारण ब्याज पर 450 रुपया की राशि से ब्याज के रूप में इक्यासी रुपया पाने के लिए कितना समय लगेगा? तो इसका सही आंसर जो है आंसर बी चार साल जो है वो लगेंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था PLUMBER के QUESTION PAPER में, घर की, जी हाँ, तो घर की नालियों में टैप के जल सील किसके द्वारा संरक्षण जो है किया जाता है? तो इसका सही आंसर जो है आंसर बी एंटी सिफोनेज के द्वारा जो है संरक्षित किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था थ्री अनुपात वन, जी हाँ, तो थ्री अनुपात वन मापनी का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो इसका सही आंसर जो है आंसर सी, यानी कि विविध विविधि विविधित विविधित विवर्धित मापनी के द्वारा किया जाता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था अम्लीय विलायक में पीएच मान कितना होता है? जी हाँ, तो अम्लीय विलायक में पीएच मान कितना होता है? तो इसका सही आंसर है सात से कम। जी हाँ, तो पीएच मान जो है वो सात से कम होने पर अम्लीय और सात से ज़्यादा होने पर क्षारीय होता है। ये आपका इसी अनुसार अम्लीय विलायक यानी कि सात से कम हो जाएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था एक मलिन जल, जी हाँ, तो एक मलिन जल क्या है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों आंसर ए, यानी कि रसोई घर में, जी हाँ, तो रसोई घर से द्रव कचरा जो है एक मलिन जल है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था उर्ध उधर्वबाधर, जी हाँ, तो उधर्व ऊर्ध्वाधर प्रवाह बेसिन के लिए प्रयुक्त किसके लिए प्रयुक्त जो है होती है? तो इसका सही आंसर है अवसादन के लिए प्रयुक्त होती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था रेतन, जी हाँ, तो रेतन सकलन हाई हैकसाइंग के द्वारा वर्क पीस को पकड़ने के लिए किसका प्रयोग जो है वो किया जाता है? तो इसका सही आंसर जो है आंसर सी वेच वाइन्स के द्वारा जो है इसका उपयोग किया जाता है, वेच वाइन्स का उपयोग किया जाता है। चलेंगे इस वीडियो के सबसे लास्ट क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला या लास्ट क्वेश्चन जो है PLUMBER QUESTION PAPER का वर्क पीस, जी हाँ, तो वर्क पीस में चिन्हित चिन्हन के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है स्क्रबर, जी हाँ, तो स्क्रीबर के द्वारा जो है चिन्हित किया जाता है। तो दोस्तों आज का ये QUESTION PAPER यहीं तक था। तो आप लोग बताइए कि आप लोगों को ये, ये QUESTION PAPER कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी कर दीजिए ताकि हर किसी को जो है ये वीडियो मिल सके। जी हाँ, तो ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। और साथ ही साथ दोस्तों जिन लोगों ने हमारे चैनल Study WiFi GK ki DUNIYA को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बगल वाले घंटे के आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। और साथ ही साथ दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद कोई सूचना, सुझाव या फिर शिकायत है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।